बारती सशस्त्र सेना ना सिर्फ वर्तमान बलकि भविश्य को लेकर भी मुस्तैद है भारती सशस्त्र सेना लदाग जैसे छित्रों में किसी भी चुनोती से लड़ने को तयार है देश की सेना के अदम में साहस और शौर पर कोई शक नहीं है लेकिन कभी कभी प्राकृतिक परिस्थितियां प्रतिकूल होती है लदाग जैसे उंचाईवाले चित्रों में सर्दियों के समय तापमान बहुत कम हो जाता है जो कि शूनी या फिर माइनस में पहुंच जाता है ऐसे में सामान डीजल से वहानों को संचालित करना काफी मुश्किल हो जाता है क्योंकि ऐसी परिस्थिति में डीजल जमने लगता है इसी समस्या से निपटने के लिए हाली में देश की सबसे बड़ी तेल विप्रन कमपनी इंडियन ओयल कार्पोरेशन यानि आई योसी लदाक छेतर में सेना को विंटर डीजल की आपूर्थी करेगी फिलहाल वरतमान में इंडियन ओयल कार्पोरेशन लिम्टेड भारत पेट्रोलियम कार्पोरेशन लिम्टेड और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कार्पोरेशन लिम्टेड जैसी अन्य तेल विप्रन कमपनीया लदाक जैसे दुरगम इलाकों में सेना के लिए स्पेशल विंटर डीजल की सप्लाई करती है। विंटर डीजल की खास बात यह है कि इसमें हाई सल्फर पावर पॉइंट होने की वजह से यह माइनस 33 डिग्री सेल्सियस तापमान पर भी नहीं जमेगा। क्यूंकि इसे जमने से रोकने के लिए इसमें कुछ फईोल इडिटिब्स भी मिलाया जाता है।vant. आपको बता दें कि वहानों के माईले whales की समस्या फईोल इंजक्टर पर कार्बन का जम जाना जिसे समस्याओं के तोरप फईोल इडिटिब्स का इस्तमाल किया जाता है। पास किसम का डीजल BS6 के मानकों के अनकूल है जिसका निर्मान पानीपत रिफाइनरी में हुआ है और इसकी आपूर्ती पंजाब के जारंधर से की जाएगी। गौतलवे की बीतेवर्ष नवंबर में केंदर सरकार लदाक छेतर के लिए पहले विंटर ग्रेड डीजल विक्रिकेंद का सुभारम कर चुकी है अब डिरेक्टर जनरल आफ कौलिटी एस्टि यानि डी जी क्यू ए ने सेना को विंटर डीजल के इस्तमाल की मंजूरी दे दी इतना ही नहीं लदाक व अन ऐसे दुर्गम भाड़ी इलाकों में आम लोगों की जरूतों को पूरा करने के साथ साथ परिटन को भी बढ़ावा मिलेगा परिच्छा के दिष्टी कोन से ऐसे ही महत्तुपों टॉपिक और बेहतर तैयारी के लिए आप देखते रहे टार्ग